हेलो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत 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 अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। जो भी दोस्त हमारा वीडियो देख रहे हैं, सभी दोस्त स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूँ ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। ईश्वर से हमारी यही प्रार्थना है। तो दोस्तों, आज है दिन शुक्रवार और आज धनतेरस है। तो आप सभी को धनतेरस की ढेर सारी शुभकामनाएँ और माता रानी आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ लेकर आए। तो आज हमारे ब्लॉग की शुरुआत जो है काफ़ी लेट हो रही है। अभी बज रहे हैं साढ़े नौ सुबह के और ज़्यादा धूप नहीं निकली है। कपड़े हमने भिगा के रख दिए हैं, बिस्तर थे और रजाई के खोल भी थे, तो रजाई हमने धूप में डाल दी है सूखने के लिए, जो कि हमने कल साफ़ सफाई की थी तो हमने रजाई भी साथ में निकाल ली थी, क्योंकि काफ़ी ठंड पड़ने लगी है और सुबह के टाइम बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है, तो बच्चों को जो है ठंड लगती है और हमें भी वो काफ़ी लगती है, तो काफ़ी ठंड पड़ने लगी है, तो इसीलिए जो है रजाई हमने आज धूप में डाल दी है और उसके खोल जो हैं वो भी सो जो है धुल के डाल देंगे। तो जब तक हम झाड़ू लगाएंगे तब तक हमारे कपड़े जो है अच्छे से फूल जाएंगे निरमा में, तो इसीलिए पहले हमने कपड़े भिगा दिए थे, उसके बाद लगाने लगे हैं झाड़ू। तो आज थोड़ी बहुत लिपाई भी कर देंगे क्योंकि आज धनतेरस भी है और फिर एकदम से लिपाई नहीं हो पाएगी कल। तो आज जो है अपने कमरे की लिपाई कर देंगे तो कल तक सूख जाएगा अच्छे से और बाहर कल करेंगे शनिवार को। तो फ्रेंड आर्थर जो है सुबह से बहुत ज़्यादा रो रहे हैं क्योंकि उनकी हो गई थी तबीयत ख़राब। तो दवाइयाँ तो बहुत ही अच्छी अच्छी सी लाए थे, फिर भी कोई फ़ायदा नहीं मिला, तो आज जो है दूसरी दवा लाए थे तो उससे जो है काफ़ी आराम मिला है। और ये बहुत ज़्यादा रो रहे थे, झाड़ू लगाना मुश्किल कर दिया था, तो ये अपनी बड़ी मम्मी के पास में ले खेल रहे हैं अभी। बस थोड़ा खेलते हैं दस पाँच मिनट, फिर से रोने लगते हैं। तो बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा है इन्होंने तीन चार दिन से, तो कुछ भी काम ही नहीं कर पा रहे हैं, तो इसीलिए हमारी जो है लिपाई भी नहीं हो पा रही है। तो अब त्यौहार भी आ गया है, तो आज जो है थोड़ी बहुत लिपाई कर देंगे और थोड़ा बहुत तो रह जाएगा तो वो हम शनिवार को करेंगे, जिस दिन बड़ी दिवाली है। तो उस दिन जो है पूरा जो है लिपाई हो जाएगी, क्योंकि काफ़ी बड़ा घर है तो काफ़ी टाइम लग जाता है लिपाई करने में। आज जो है हम अपने कमरे की लिपाई कर देंगे तो सूख जाएगा तब तक। तो हमारे सभी दोस्तों ने बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं, हमें बहुत ही अच्छा लगा। आप लोग ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट करते रहिएगा और ढेर सारा प्यार देते रहिएगा। तो हमारी एक बहन ने कमेंट किया है कि आप जब भी घर बनवाना तो बहुत ही अच्छा बनवाना। तो आप सबकी कृपा है और दुआ है तो हमारा घर अच्छा ही बनेगा और हम इसीलिए नहीं बनवा रहे हैं। हम जब भी बनवाएंगे तो अपना घर एकदम से आलीशान हो और बहुत ही अच्छा सा घर बनवाना चाहते हैं हम भी। तो ऊपर वाले ने चाहा तो हमारा भी घर अच्छा ही बनेगा। और हमारी एक बहन ने कमेंट किया है जिनका नाम है रितिका, तो वो बहन बोल रही थी, उन्होंने कमेंट किया है कि गरम तवा मत रखा करो, मत मांजा करो। तो हम गरम तवा नहीं मांजते हैं क्योंकि खाना खाने के बाद में एक घंटे बाद ही बर्तन हमारे धुलते हैं। तो जब तक जो है खाना पीना खाते हैं और आर्थर को भी देखना पड़ता है, तब तक जो है हमारा तवा जो है ठंडा हो जाता है, तभी हम धुलते हैं, गरम तवा कभी नहीं धुलते हैं। और हमारी खुशबू बहन है, वो भी बहुत ही अच्छा सा कमेंट करती हैं, जो कि हमें बहुत सारा प्यार देती हैं और हमारा वीडियो जो है बहुत ही पसंद करती हैं। और हमारी दीप्ति बहन है, वो भी बहुत ही हमारे वीडियो पसंद करती हैं और डेली ही देखती हैं। और और हमारी मुमताज़ बहन है, वो भी हमारा वीडियो जो है डेली देखती हैं, बहुत ही पसंद करती हैं। तो आप सभी बहनों को दिल से धन्यवाद, आप लोग बहुत ही प्यार देते हैं हमें, हमें बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोग ऐसे ही प्यार प्यार कमेंट करके बताते रहिएगा अगर कोई काम में गलती हो रही हो तो। सभी सभी बहनें हमारी जो हैं बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करती हैं और हमें बताती रहती हैं, अच्छी अच्छी बातें बताती रहती हैं, तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप लोग ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट करते रहिएगा और आप सभी के जीवन में ढेर सारी खुशियाँ लेकर आए इस दिवाली में माता रानी। तो दोस्तों, और हमारी रितिका बहन है तो उनकी जल्दी से गोदी भर जाए, बस हम यही प्रार्थना करते हैं ईश्वर से। और इधर जो है हमारे कपड़े हमने गोबर जो है गेरू गोबर मिला के रख दिया है। और जब तक आ गई थी लाइट तो हमने कहा पहले कपड़े धुल लेते हैं, क्योंकि बाहरी कपड़े जो होते हैं तो समर चला के ही धुल पाते हैं, ऐसे नहीं साफ़ होते हैं। तो समर चला लिए तो खोल वगैरह जो भी है बिस्तर, तो वो जो है समर चला के ही धुल लेते हैं तो अच्छे से साफ़ भी हो जाते हैं। तो पूरा भीग गए थे कपड़े धुलने में। तो फिर लिपाई जो है बाद में की थी, नहा लिया था क्योंकि आर्थर बहुत ज़्यादा रो रहे थे। तो हमने कहा चलो नहा लेते हैं, बाकी के काम तो हो ही गए हैं, लिपाई तो हम बाद में भी करते रहेंगे। तो फिर हमने कपड़े धुल के डाल दिए थे, तुरंत नहा भी लिया था। तो हर बार जो है होली हो या दिवाली हो तो हम सभी बिस्तर वगैरह और वैसे तो हमारे धुलते ही रहते हैं, गंदे होते हैं, पर दीपावली हो या होली हो तो हम एक तरफ से साफ़ सफाई करते हैं, हर एक चीज़ धुलते हैं। तो बस एक मतलब बहुत अच्छा सा त्यौहार होता है, शुभ होता है, पूजा पाठ होती है इस त्यौहार पर, तो एक तरफ से ही साफ़ सफाई करनी चाहिए। तो बस वही यहाँ पे लगे हुए हैं। आज से जो है हमारे साफ़ सफाई का काम ख़त्म होने वाला है और सिर्फ लिपाई रह जाएगी तो वो कल पूरी हो जाएगी। और इधर बहुत सारे बच्चों के भी कपड़े थे तो वो भी साथ में धुल लिए हैं क्योंकि बच्चों के कपड़े जो है डेली बहुत सारे इकट्ठा हो जाते हैं। तो आर्थर के बहुत ज़्यादा हो गए थे, चार पांच जोड़ी हो गए थे कल के, क्योंकि उनको दवाई पिलाई थी तो वो दवा जो है फैला देते हैं, बिल्कुल भी नहीं पीते हैं, बड़ी मुश्किल से पीते हैं, तो सारे कपड़े जो है गंदे कर देते थे। तो बदलना पड़ा कल चार पांच बार दवा फैला दी थी, तो इसलिए बहुत ज़्यादा कपड़े हो गए थे बच्चों के। और कपड़े डाल दिए थे सूखने के लिए, उसके बाद में जल्दी से नहा लिया था क्योंकि लिपाई तो हमारी बाद में भी हो जाएगी। आर्थर बहुत ज़्यादा रो रहे थे तो फिर हमने कहा चलो लिपाई बाद में करेंगे, पूरा भीग भी गए थे और सर्दी का मौसम है तो इसीलिए फिर नहा लिया था, भीगे हुए थे। तो फिर उसके बाद में लिपाई की थी। तो यहाँ पे लिपाई करना हमने शुरू कर दिया है। तो यहाँ में यहाँ पर जो है हमारी टंकी वगैरह रखी रहती हैं। तो एक टंकी में जो है, बड़ी टंकी में हमने मिक्सर रखा हुआ है क्योंकि डब्बा में पहले कार्टून में रखा था तो चूहों ने उसकी डोरी वगैरह काट दी थी और कार्टून भी पूरा काट दिया था, तो इसलिए फिर हमने कहा हमारा मिक्सर जो है ख़राब हो जाएगा, तो फिर हमने टंकी में, बड़ी टंकी में करके रख दिया है। तो इतना ज़्यादा प्रॉब्लम है हमारे यहाँ, चूहे बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं कि हमें मिक्सर भी टंकी में रखना पड़ता है। तो एक टंकी में मिक्सर हमारा रखा है और एक टंकी में हम आटा रखते हैं और जो छोटी छोटी टंकी है वो अलमारी में रख देते हैं, उसमें भी छोटा मोटा सामान रखा है क्योंकि डिब्बे भी चूहों ने काट दिए हैं, तो इसीलिए जो है सारी टंकी हम बाहर ही रखते हैं। तो यहाँ पर जो है एक तरफ से आज कोने से लिपाई कर रहे हैं और आर्थर अभी भी रो रहे हैं, तो उनको जो है हमने दे दिया है उनकी बड़ी मम्मी को। तो हमने कहा ये भी काम तो करना ज़रूरी है, तो वो अभी जो है थोड़ा बहुत रोएंगे बस, तब तक जो है हमारी लिपाई हो जाएगी क्योंकि बुखार आ रहा है, दो दिन से कुछ भी खाते भी नहीं हैं, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा रो रहे हैं।
अब जो है हमने दूसरी दवा मंगवाई है, तब से जो है थोड़ा आराम है। तो अब जो है जाके शाम को खेले थे थोड़ा बेड के नीचे जो है लिपाई करने में बड़ा मुश्किल पड़ जाता है।
और यहाँ पर
तो जहाँ तक हमें मिलता है वहीं तक लिपाई कर देते हैं और बाकी को तो छूट ही जाती है। तो इसके नीचे जो है लिपाई करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर जो है जितनी जगह खाली है उतने में कर देते हैं लिपाई। वैसे हमने कोशिश की थी काफ़ी बेड के नीचे से हमारी हो जाए लिपाई, पर नहीं हो पाई थी, आधे में ही हो पाई थी। जहाँ तक हमें मिल पाया था, हाथ हमारा पहुँचा था तो वहीं तक हमने कर दी थी। और आज जो है अपने अभी हमने जो है हमारा जो भी सामान है इसमें इसको नहीं साफ़ कर पाए हैं। तो गीले कपड़े से है जो हमारा सामान भी साफ़ करना है, अलमारी है, ड्रेसिंग है, बेड है, सारी चीज़ें साफ़ करना है। तो हमने कहा लिपाई कर देंगे उसके बाद में करेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम था, तो इसीलिए ये पहले हमने किया था। और हमारी एक बहन ने कमेंट किया है कि दीदी डेली ही लिपाई का वीडियो डाला करो। तो आपको पता ही है कि हमारा छोटे-छोटे बच्चे हैं तो इसीलिए डेली नहीं कर पाते हैं। मतलब जब बच्चे ठीक होते हैं ना तो थोड़ा बहुत टाइम निकाल के कर लेते हैं lipaiputai. और वैसे भी lipaiputai का काम चलता ही रहता है, तो इसी बच्चों की वजह से नहीं कर पाते हैं, तो इसीलिए थोड़ा प्रॉब्लम होती है। और हम कोशिश करेंगे कि लिपाई वीडियो ज़रूर डालें। तो अभी जो है लिपाई अब दो तीन दिन से जो है आपको लिपाई वीडियो ही मिलेगा, आप ज़रूर देखिएगा। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप जो है हमारा वीडियो देखती हैं और हमें ढेर सारा प्यार देती हैं। तो सभी दोस्तों को दिल से धन्यवाद, आप लोग बहुत ही बहुत ही अच्छे हैं और हमें बहुत ही प्यार देते हैं।
और
इधर जो है हमारा फ्रिज रखा हुआ है, तो जिस दिन हमने अपने यहाँ पे सब साफ़ सफाई की थी, फ्रिज हटा के यहाँ पे जो है लिपाई की थी, चूहों ने बहुत ज़्यादा मतलब बिल बना दिया था। तो फ्रिज हमने खुद से ही हटाया था, पता नहीं इसमें क्या दिक्कत हो गई है। तो अजीब सी आवाज़ करता है तो हमें डर लगने लगता है, तो हम रात में जो है फ्रिज अपना बंद कर देते हैं। पता नहीं कैसी कैसी आवाज़ इससे आती है, तो हमें बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो पहले नहीं होती थी, जब से हमने हटाया है यहाँ से इधर से उधर किया तब से होने लगा है ऐसा, तो हमें डर लगने लगता है। तो हम रात में जो है बंद कर देते हैं, थोड़ा बहुत ही चलाते हैं। और इधर हम लिपाई कर ही रहे थे तब तक सार्थक भी आ गए थे स्कूल से। तो अभी ये बैठे हुए हैं कपड़े इनके अभी हम जो है हाथ धुलकर फिर चेंज करेंगे, क्योंकि खुद से नहीं कर पाते हैं, अभी काफ़ी छोटे हैं। अभी जो है ये चार साल के ही हुए हैं, चार साल एक महीने के हुए हैं। तो वैसे तो बाकी का तो कुछ कर लेते हैं, पर कपड़े वगैरह जो है हम ही को पहनाने पड़ते हैं, अभी काफ़ी छोटा है। तो अब जो है लिपाई हमारी हो गई है, उसके बाद में इनके कपड़े चेंज करेंगे, फिर इनका ट्यूशन वाला जो स्कूल वाला काम है वो करवाएंगे। फिर चार बजे इनकी ट्यूशन है तो ट्यूशन जाएंगे। तो अब जो है काम हमारा हो गया है lipaईपुताई का, उसके बाद में बच्चों को ही देखना है हमें। तो दोस्तों हम आर्थर की वजह से बिल्कुल भी कोई काम अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं इस समय, क्योंकि इतना ज़्यादा उन्होंने परेशान किया है और बहुत ज़्यादा बुखार आ गया था, तो बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा था, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा रो रहे थे, तो कोई काम एक्स्ट्रा कर ही नहीं पा रहे हैं हम। तो हम सोच रहे थे ये कर लेंगे वो कर लेंगे, पहले से तो कुछ भी नहीं कर पाए हैं। अब इतना ज़्यादा रोते हैं तो काम ही नहीं हो पाता है, तो उनको लेकर बैठ जाते हैं। और इधर आप सभी से मिल रहे हैं शाम के टाइम, तो दिन में टाइम ही नहीं मिला था तो वो रो रहे थे। लिपाई करने के बाद में बस शाम बीत गई, आर्थर को ले बस ले गोदी ही लिए रहे, बहुत ज़्यादा रो रहे थे। तो यहाँ पर जो है हमने अपना बेड भी साफ़ कर लिया है, यहाँ पे गद्दा का खोल डाल दिया है और चादर बिछा दी है इस पर। तो आप लोग देख सकते हैं चूहों ने जो है सारा बेड काट दिया है और खिड़की भी टूट गई है। तो दोस्तों आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो भी दोस्त नए आते हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लें। कल फिर मिलेंगे नए ब्लॉग के साथ, तब तक।